आज की इस वीडियो में हम आपको दिखाने वाले हैं कि आप google pay me debit card यानी कि एटीएम कार्ड आप कैसे जोड़ सकते हैं। सबसे पहले हम आपको बता दें, google pay me debit card या एटीएम कार्ड जोड़ने में आपको बहुत सारे बेनिफिट देखने को मिल जाते हैं। अगर आपको कोई भी बिल पेमेंट्स करना होगा तो आप बहुत ही आसानी से उस debit card यानी कि एटीएम कार्ड से कर सकते हैं जो आपने google pay में ऐड किए हैं। और साथ ही हम आपको बता दें, google pay में अगर आपको debit card यानी कि एटीएम कार्ड ऐड करते समय में परेशानी आ रही है तो आपको कैसे सही करना है इस वीडियो में हम आपको बताने वाले हैं। सबसे पहले आपको प्ले स्टोर से google pay ऐप को अपडेट करना होगा। अगर आपको अपडेट का ऑप्शन आपको देखने को मिल रहा होगा तो आप अपडेट कर सकते हैं। इसके बाद आपको करना होगा ओपन। यहाँ पे आपको ऊपर में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा प्रोफाइल, आपको सिंपल प्रोफाइल वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। आपका यहाँ पे जो भी मोबाइल नंबर होगा यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। इसके बाद आपका जो भी यूपीआई आईडी होगा नीचे में आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे में यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिलेगा, बैंक अकाउंट और यहाँ पे आप देख सकते हैं debit card, credit card. तो आप चाहें तो यहाँ से भी ऐड कर सकते हैं, नहीं तो आप यहाँ पे बैंक अकाउंट पर भी क्लिक करके आप ऐड कर सकते हैं। इसके बाद आपका जो भी बैंक अकाउंट google pay में ऐड होगा आपको देखने को मिल जाएगा। नीचे में आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा ऐड क्रेडिट और debit card, तो सिंपल यहाँ पे आपको करना होगा क्लिक। इसके बाद आपको करना होगा प्रोसीड। इसके बाद आपको debit card यानी कि एटीएम कार्ड का यहाँ पे 16 डिजिट का नंबर आपको डालना होगा, जो भी आपका debit card पे नंबर होगा। एटीएम कार्ड का डिटेल्स डालते ही आपको यहाँ पे अपना एक्सपायरी डेट डालना होगा। जो भी आपका एक्सपायरी डेट होगा एटीएम कार्ड यानी कि debit card पे आपको यहाँ पे फिल करना है। इसके बाद एटीएम कार्ड के बैक साइड में सीवीवी नंबर आपको देखने को मिल जाएगा, जो कि 3 अक्षर के होते हैं, यहाँ पे आपको डालना है। इसके बाद एक बात आप ध्यान रखिएगा, आपको नीचे में आपको नाम देखने को मिलेगा, आपको यहाँ पे अपना नाम डालना होगा, यानी कि आपका जो भी debit card यानी कि एटीएम कार्ड पे जो भी नाम होगा यहाँ पे आपको फिल करना होगा। अगर आपका नाम अपना डालना चाहते हैं तो यहाँ पे आप चाहें तो पेंसिल वाला आइकन पर क्लिक करके आपका जो भी debit card पे नाम होगा यहाँ पे आप चाहें तो डाल सकते हैं। ये सारा डिटेल्स डाल देने के बाद आपको नीचे आना है। यहाँ पे आपको एक टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलेगा, आप चाहें तो पूरा टर्म एंड कंडीशन को रीड कर सकते हैं। इसके बाद आपको करना होगा सेव पर क्लिक। यहाँ पे कुछ टाइम लग सकता है, आपको वेट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको टर्म एंड कंडीशन का फिर से आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा, आप चाहें तो पूरा इसे रीड भी कर सकते हैं। यहाँ पे आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा एक्सेप्ट एंड कंटिन्यू, आपको सिंपल यहाँ पे कर देना होगा क्लिक। इसके बाद आपको थोड़ा वेट करना होगा। आपने जो भी debit card यानी कि एटीएम कार्ड ऐड किए थे आपको यहाँ पे प्रीव्यू देखने को मिल जाएगा। आपको नीचे में एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कंटिन्यू, आपको सिंपल कंटिन्यू पर करना होगा क्लिक। यहाँ पे आपसे पूछा जा रहा है क्या आप ओटीपी ऑटोमेटिक फिल करना चाहते हैं। अगर आप चाहते हैं तो यस पर क्लिक करेंगे, नहीं तो आप नो thanks पर करेंगे क्लिक। आपके रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, आपको यहाँ पे ओटीपी फिल करना है।
ओटीपी डाल देने के बाद आपको करना होगा सबमिट पर क्लिक। यहाँ पे आपको कुछ टाइम लग सकता है, आपको वेट करना होगा। इसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं आपका google pay me debit card यानी कि एटीएम कार्ड बहुत ही आसानी से ऐड हो चुका है, यानी कि google pay में आपका एटीएम कार्ड जुड़ चुका है। अगर आपको देखना है तो यहाँ पे आपको बैक आना होगा और यहाँ पे आप देख सकते हैं कुछ यहाँ पे प्रोफाइल वाला आइकन आपको देखने को मिलेगा। इस तरह से आपको यहाँ पे प्रोफाइल वाला आइकन पर करना होगा क्लिक। इसके बाद यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा debit card. यहाँ पे आप देख सकते हैं debit card पर आपको करना होगा क्लिक। आपका जो भी debit card आपने google pay में जो भी ऐड किए होंगे आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। यहाँ पे क्लिक करके आप चाहें तो इसका प्रीव्यू भी आप देख सकते हैं। यहाँ पे आपको बैक आना है और बैक आने के बाद अगर आप चाहते हैं इस debit card से कोई भी बिल पेमेंट्स वगैरह करने के लिए तो आप बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। जैसे कि हमें मान के चलिए कोई भी बिल पेमेंट्स करना है तो यहाँ पे जैसे कि हम मोबाइल रिचार्ज करना चाहते हैं तो मोबाइल रिचार्ज पर हम करेंगे क्लिक। यहाँ पे आपको अमाउंट टाइप करना होगा, आप कितना का रिचार्ज करना चाहते हैं। फॉर एग्जांपल हमें दस रुपये का रिचार्ज करना है तो हम दस रुपये एंटर करेंगे। इसके बाद यहाँ पे आपको सेलेक्ट करना होगा आप पेमेंट कैसे करना चाहते हैं। अगर आप एटीएम कार्ड से करना चाहते हैं तो यहाँ पे आपको एक ऑप्शन देखने को मिलेगा, यहाँ पे करेंगे क्लिक। इसके बाद आपको यहाँ पे debit card यानी कि एटीएम कार्ड को आपको सेलेक्ट कर लेना होगा। इसके बाद यहाँ पे आपको पे वाला आइकन पर सिंपल करना होगा क्लिक। इसके बाद करेंगे ओके। के रजिस्टर नंबर पर एक ओटीपी सेंड किया जाएगा, यानी कि वन टाइम पासवर्ड आपसे मांगा जाएगा। आपको यहाँ पे ओटीपी फिल करना होगा। इसके बाद यहाँ पे कुछ टाइम आपको लग सकता है, आपको वेट करना होगा जब तक आपका पेमेंट कंप्लीट ना हो जाए। जैसे कि यहाँ पे आप देख सकते हैं debit card यानी कि google pay में हमने debit card को ऐड किए हैं और उस debit card से हम बहुत ही आसानी से बिल पेमेंट्स वगैरह भी हम बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ एक लाइक करें, चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब करें। हम मिलते हैं किसी और ऐसी नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय।